आगे अपन चलते हैं और forces के बारे में एक और जबतर सी जानता है कि एक फोर्स ता 100% based centralized system and what is the decentralized system before that you must know what is the centralized system centralized or decentralized system में अंदर क्या है for example ये एक company एक company के अंदर अगर MD है, company के अंदर CMD है, company के अंदर CEO है, company के अंदर you know search department है, management department है इसको बोले जाएगा centralized नुकसान क्या है, पहला आप जो भी टर्मोबल देंगे, इन सब को commission जाएगा, उसके बाद जो बचेगा आपको मिलेगा, दूसरा, जब भी गभी company के मालिक का मूर बदलेगा, वो plan को बंद कर देगा, company को बंद कर देगा, और ऐसे बहुत सारी plan market में देख यूंगे, company बहु इसके जो creator है Mr. Lado, वो भी चाहें, तो forces के plan को बदल नहीं सकते हैं, forces के plan को edit नहीं कर सकते हैं, यही कारण है, कि मैं और नहीं, लेकिन मेरे जैसे 18,00,00, लोग अपना पूरा carrier forces को दे रहे हैं, कि कुम को पता है, forces का creator चाहे भी, तो कुछ कर नहीं सकता, नहीं plan बदल सकता ह ही वता हुप पंकर सकते हैं